नमस्कार, मेरा नाम रामानुज है और आपका स्वागत है हमारे शोव में मुझे उम्मीर है आप हमारे सारे भाग देख रहे हैं और स्वादेश खाना पकाना सेख रहे हैं आए आज हम लोग बनाते हैं शिम्ला मसाला शिम्ला मसाला बनाना के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी चीज़ है, हमारे लिए शिम्ला मिर्च कटी हुई, मेडियम साइज्ट, फिर हमें चाहिए इमली का रस, सिर्फ दो यतीन चमच, और इसके बाद मसाले के लिए हमें चाहिए होगा, कोपरा, कटा हुआ, हल्दी, मिर्ची पाउडर, हींग, जीरा, जैफाली और धन्या पाउडर, हमें और नमक स्वादानुसार अजी हम अपना, कड़ा हमें रखले हमें, और इसमें आपना अटालेके, फोड़ा सती, और जैसे तेलगर पुस्ता है, हम इसमें डलेंगे जीरा, और हींग, और हींग, और जैसे के करम को रहा है ते लपना, हम इसमें गलेंगे देखने की बाद, शिम्ला मिर्च, और जैसे अपना, कि छिम्ला मिर्च तल रहा है, हम इसे छोड़ देंगे, ऐसे ही 15-15 मिर्च तल जाने अच्छी तरह से, और इस बीच हमें तयार करना है, हमना हमारा मिश्रल मिसाले के, हम ले लेते हैं, तीन चम्मच, इमली का रश, और डाल देते इसमें, फिर हम इन सारी चीजों को अच्छी तरह से मिला लेते हैं, देखे, बन रहा है हमारा मसाला, और दिख भी बहुत अच्छा रहा है, जरा साब्धानी से, क्योंकि आपने मिर्ची को हाथ लगाया है, अच्छी तरह से मिलने के लिए हाथों से ही अच्छा होता है, और इसमें मैं मिलाओंगा थोड़ा सा नमक, स्वादा नुसार, मैंने जेफाली इसमें इस्तिमाल की है, और जेफाली नहीं है आपके पास तो आप इस्तिमाल कर सकते हैं, तिल, तिल का पौडर, जितना ही जितना जेफाली हमने इस्तिमाल किया है, और देखे बन गया है हमारा मसाला, और अभी हम 15 मिनिटों के बाद डालेंगे इसमें, तली हुए शिम्रा मिर्च के साथ, पंद्रा मिनिटों के बाद हम लोग देख रहे हैं कि अच्छी तरह से तल गया है अपना शिम्रा मिर्च और तयार है, मसाले के साथ मिलने के लिए, तो बग्या की विलंके हम इसमें मिला जेते हैं हमारा मिश्रन, मसाला, अच्छी खुश्वा रही है फूगी, जब बन जाएगा यह अच्छी तरह से तो आप इसे खा सकते हैं दोपेर में नान या रोटी के साथ, नहीं तो आप इसे चावल के साथ भी खा सकते हैं, जैसे यह बन रहा है हम इसे छोड़ देंगे लेकिन इस बार पांच मिनिट के लिए और इसे धख देंगे हम, पांच मिनिट हो गया है और देखिए अच्छी तरह से बन गया है हमारा श्रिम्ला मसाला, आज आपने सीखा कैसे बनाते हैं श्रिम्ला मसाला, मुझे उमीद है कि आपको बहुत पसंद आया होगा, और यदि आपकोई सुछाव हैं, तो जरूर हमें कमेंट्स भीजिए, हम प्रयास करेंगे कि आपकी जुमनों कामना है, पूर नमस्काए!